ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ भाद्रपद कृष्ण पक्ष में प्रदोष व्रत कब है और इसका तिथि का आरंभ कब होगा, कब समापन होगा, पूजा मुहूर्त कब होगा, कौन सा नक्षत्र है, यह सारी जानकारी अपने वीडियो के द्वारा आप लोगों को देने जा रही हूँ। कृपया मेरे वीडियो में अंत तक बने रहें। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, प्रदोष व्रत हर महीने में दो बार आता है, एक शुक्ल पक्ष में, एक कृष्ण पक्ष में। इस बार जो प्रदोष व्रत पड़ रहा है वह भाद्रपद कृष्ण पक्ष में पड़ रहा है और वह दिन पड़ रहा है मंगलवार। मंगलवार में पड़ने के कारण इस प्रदोष का नाम Bhaum Pradosh है। प्रदोष व्रत सबका होगा। भाद्रपद कृष्ण पक्ष में यह प्रदोष व्रत है जो कि सबका होगा। 12 सितंबर 2023 दिन मंगलवार को Bhaum Pradosh है। भगवान शंकर और उनके परिवार को समर्पित होता है यह प्रदोष व्रत। जो कोई भी प्रदोष व्रत करता है उसे भगवान शंकर की कृपा की प्राप्ति होती है। साथ में गणेश जी, माता पार्वती, कार्तिकेय जी भी उस व्यक्ति पर अत्यंत प्रसन्न होते हैं जो कोई भी भगवान शंकर की भावपूर्ण तरीके से, भक्तिपूर्वक तरीके से, विधि विधान से पूजा करता है। भगवान शंकर तो वैसे भी औढरदानी कहलाए जाते हैं और हर महीने यह प्रदोष व्रत जो कोई भी करता है तो सदा सर्वदा भगवान शंकर की कृपा उस पर बनी रहती है। प्रदोष व्रत द्वादशी तिथि को पड़ती है। द्वादशी तिथि का समापन होता है और त्रयोदशी तिथि का आरंभ होता है। उस दिन प्रदोष व्रत रखा जाता है। दिन सोमवार को द्वादशी तिथि दो बजकर के चौबीस मिनट रात्रि से आरंभ होगा और मंगलवार शाम को द्वादशी तिथि का समापन है और साथ में त्रयोदशी तिथि लग जाएगा। इसलिए यह व्रत मंगलवार को रखा जाएगा। जब प्रदोष काल में आप पूजा करेंगे उस समय आपको बहुत ही शुभ, बहुत ही सुंदर समय है द्वादशी तिथि का जाना और त्रयोदशी तिथि का आगमन। यह जो दो तिथियों का जो संधि का जो समय है, यह समय बहुत ही सुंदर होता है भगवान शंकर की पूजा करने के लिए। यह बहुत ही शुभ मुहूर्त है पूजा करने के लिए, भगवान शंकर की आराधना करने के लिए, जल अभिषेक करने के लिए। वह समय है शाम को साढ़े पाँच बजे से लेकर के साढ़े सात बजे तक का। यह जो दो घंटे का समय है, प्रदोष काल का समय है, यह समय बहुत ही शुभ और सुंदर है भगवान शंकर की पूजा करने के। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, प्रदोष व्रत पर भगवान शंकर को शाम के समय में, प्रदोष काल में जल से अभिषेक करें, दूध से अभिषेक करें, दही से अभिषेक करें, शहद से अभिषेक करें और शक्कर से अभिषेक करें, फिर गंगा जल से अभिषेक करें, फिर शुद्ध जल से अभिषेक करें। उसके बाद में चंदन से ओम बनाएं या त्रिपुंड बनाएं, फूल माला भगवान को पहनाएं, भगवान शंकर को पहनाएं। साथ में गणेश जी की भी पूजा करें, माता पार्वती को भी पूजा करें। माता पार्वती को एक चुन्नी जरूर चढ़ाएं। साथ में आपके पास में एक ही श्रृंगार का सामान हो, जैसे चूड़ी हो तो सिर्फ दो ही चूड़ी आप माता रानी को पहनाएं, पर जरूर पहनाएं। उन्हें भी फूल चढ़ाएं, फल चढ़ाएं, भगवान गणेश जी को भी फल चढ़ाएं। भगवान गणेश को दुर्वा बहुत पसंद है तो दुर्वा जरूर चढ़ाएं। इस तरह से पूरे शंकर भगवान के पूरे परिवार की पूजा करनी चाहिए, जो बहुत ही शुभ होता है। प्रदोष व्रत में सारा दिन तो फलाहारी किया जाता है और जब शाम के समय में प्रदोष काल में जब भगवान शंकर, माता पार्वती और गणेश जी की पूजा कर ली जाती है, पूजा करने के बाद में जब आरती, जब आप भगवान शंकर की पूजा करें तो उस समय आरती करें, स्तुति जरूर करें। नमामि मीशान लिंगा अष्टकम जो होता है वह स्तोत्र का पाठ करें, स्तुति जरूर करें, फिर आरती करें। जो भी आपने भोग लगाया थोड़ा सा भोग अपने घर में लेकर आए, अपने पूरे परिवार के साथ आप भी ग्रहण करें, सबको दें। भगवान शंकर के ऊपर जो भी फल वगैरह चढ़ाए जाते हैं उनका सेवन हर व्यक्ति नहीं करता है। जो व्यक्ति भगवान शंकर की गुरु माला लेता है वह तो उन फलों का सेवन कर सकता है, लेकिन जिसने भगवान शंकर की गुरु माला नहीं ली है वह दूर से भोग लगाएं और उस फल को ग्रहण करें। इसके बाद जब आप अपने घर में आ जाएं तो घर में आकर के एक टाइम अनाज खाया जाता है। बहुत लोग दही पराठा खाते हैं, दही पूड़ी खाते हैं, जिसका जो भी मतलब इच्छा हो एक टाइम अनाज खाया जाता है। अनाज का निषेध नहीं है। हाँ, पूड़ी सब्जी है, इस तरह की चीज़ें नहीं खाई जाती हैं। दही पराठा है, दूध पराठा है, इस तरह से अनाज का सेवन किया जाता है। हाँ, उबले हुए आलू, कलरे हुए आलू, नमकीन आलू हो, पराठा हो, ये आप खा सकते हैं। इस तरह से एक टाइम का अनाज खाया जाता है। और जो पराठा बनता है वह देसी घी का बनाया जाता है, सरसों के तेल का नहीं बनाया जाता है और सादा नमक का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। नमक आप फलाहारी ही इस्तेमाल करेंगे। इस तरह से लो, बहुत लोग एक टाइम का भोजन कर लेते हैं, बहुत लोग यथाशक्ति भोजन नहीं करते हैं, वह पूजन के बाद भी फलाहारी रखते हैं और दूसरे दिन पारणा करते हैं। दूसरे दिन दिन बुधवार को पारणा करते हैं। इस तरह से प्रदोष व्रत किया जाता है। इस तरह से मैंने आप लोगों को अपने वीडियो के द्वारा प्रदोष व्रत रखने की संपूर्ण जानकारी दी है। कृपया मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिख दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें। धन्यवाद।